सभी मित्रों को जय स्री कृष्ण भगवान स्री कृष्ण की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे एही हमारी मंगल कामना है तजीवन के उपयोगी चार शुत्र अगर आप शम्मान पुरबग अपने घर में समय बिताना चाहते हैं तो इन चार बातों पर जरूर अमल करें सफल जीवन के उपयोगी चार शुत्र सबसे पहला यदि परिबार में सम्मान के साथ रहना हो तो बुढ़ापे में कभी खाली हाथ नहीं बैठना चाहिए जितना भी शम्मभ भोशके कोई न कोई काम जरूर करते रहना चाहिए जिससे परिबार के सभी शदस्य आपकी उपयोगिता को समझें दूसरा दूसरे कम से कम बोलना चाहिए जादा बोलने से महाल बिगरने का खत्रा तो रहता ही है शक्ति और बुधी तुनों कमजोर होती है तिसरा शुत्र दीना मांगे कभी सलाह नहीं देनी चाहिए क्योंकि बृद्ध होने पर परिबार के करता धरता आप नहीं रह जाते और जो करता धरता होते हैं वे आपकी सलाह नहीं सुनना चाहिए और चौती बात यह है कि सरीर और मन सिथिल होने के बाद सहने की आदत विक्षित करनी चाहिए सहन सीलता ही परिवार को एक्षाथ रखने का मुख मध्यम है